हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है, यदि आपके केस में एरर आता होगा 0x00000007c या नहीं तो एरर आता होगा 0x000006e4 window can not connect to the printer, इस तरह का एरर आता है तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, स्टार्ट के ऊपर राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में यहाँ पे सिस्टम टैब नहीं सेलेक्ट है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके सिस्टम टैब सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपके केस में भी ये सारा ऑप्शन आ जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा ट्रबल शूट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे दिख जाएगा अदर ट्रबल शूट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा प्रिंटर, इसके आगे आप देखेंगे तो यहाँ पे रन लिखा होगा, तो आपको क्या करना है, रन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से प्रॉब्लम को डिटेक्ट करना शुरू कर देगा और ऑटोमेटिक जो भी प्रॉब्लम होगा उसको फिक्स कर देगा। फिक्स करने के बाद इस तरह से विंडो आएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लोज पे क्लिक करके इसको क्लोज कर देना है। इसके बाद इस विंडो को भी यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट करने के बाद अब आप चेक कर लीजिएगा आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। यदि फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले चेक करना है आपका प्रिंटर ऑन है या नहीं। यदि ऑन है तो आपको क्या करना है, दोबारा उसको ऑफ करके दोबारा ऑन करना है। इसके बाद जो भी आपने केबल कनेक्ट कर रखे हैं वो सही से कनेक्टेड है या नहीं, यूएसबी पोर्ट में कनेक्टेड है या नहीं, या नहीं तो वायरलेस है तो वाईफाई से कनेक्टेड है या नहीं, वो सारा चीज आप प्रॉपर तरीके से चेक कर लीजिएगा। I hope आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ये सब करने के बाद भी फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है तो आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है सर्विसेज, सर्विसेज टाइप करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा सर्विस, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है प्रिंट एक्सप्लोरर। यहाँ पे आप सर्च कर लीजिएगा, यहाँ पे आपको दिख जाएगा प्रिंट एक्सप्लोरर। इस तरह से आपके केस में भी दिख जाएगा, तो ये आप सर्च कर लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यदि आपके केस में स्टार्ट होगा तो इसको क्या करना है, यहाँ से स्टॉप कर देना है। स्टॉप करते हैं इस तरह से ये सर्विस स्टॉप हो जाएगा। अब आप यहाँ पे चेक कर लीजिएगा स्टार्टर टैब के आगे यहाँ पे ऑटोमेटिक सेलेक्ट है या नहीं। यदि आपके केस में मैनुअल होगा या डिसेबल होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद इस तरह से स्टार्ट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद अब आप चेक कर लीजिएगा आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। अब मान लीजिए फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे सीएमडी टाइप कर देना है। टाइप करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा कमांड प्रॉम्प्ट, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
अब आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में जाना है। डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद वहाँ पे आपको एक कमांड मिल जाएगा, उस कमांड को आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आके आपको पेस्ट कर देना है। यहाँ पे क्लिक करके इस तरह से पेस्ट कर सकते हैं, या नहीं तो शॉर्टकट तरीका भी है पेस्ट करने के लिए, वो भी बता देता हूँ। शॉर्टकट तरीका यह है कि आपको क्या करना है, माउस का कर्सर यहाँ पे आपको रखना है। इसके बाद यहाँ पे आपको माउस का राइट बटन प्रेस कर देना है, तो भी इस तरह से यह कमांड पेस्ट हो जाएगा। तो दोनों तरीके में से किसी एक तरीके से इस कमांड को आपको पेस्ट कर लेना है। पेस्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यह विंडो प्रिंटर सर्वर प्रॉपर्टी का विंडो इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको चेक कर लेना है आपके केस में जो भी ड्राइवर इशू कर रहा है उस ड्राइवर को आपको क्या करना है, यहाँ पे सेलेक्ट करके अनइंस्टॉल कर देना है। मान लीजिए आपके केस में जो भी प्रिंटर है उसका ड्राइवर इंस्टॉल होगा तो यहाँ पे आपको वो ड्राइवर दिख जाएगा। आपको क्या करना है, आपके केस में जिस भी प्रिंटर का ड्राइवर में इशू आ रहा है तो आपको क्या करना है, उस प्रिंटर को यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको रिमूव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे डिलीट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से रिमूव हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को भी यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आपको क्या करना है, कोई भी ब्राउजर आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, आपके केस में जो भी कंपनी का प्रिंटर है उस प्रिंटर का ड्राइवर आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद जो भी लेटेस्ट ड्राइवर होगा उसको आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको इंस्टॉल कर देना है। इंस्टॉल करने के बाद अब आप चेक कर लीजिएगा आपके केस में ये जो प्रॉब्लम आ रहा था यह प्रॉब्लम फिक्स हो गया होगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.